ये गीता भी ना दिन भर सोती रहती है, बहुत आलसी हो गई है। जब से शहर से आई है सिर्फ सोती रहती है। अभी जाकर उसे जगाती हूँ। गीता, कितना देर तक सोओगी? कोई काम नहीं करती है। मैं और राधा परेशान रहते हैं काम करते करते। गीता सुनाई नहीं दे रहा है, मैं कब से आवाज़ दे रही हूँ, जल्दी उठ जाओ, बहुत सारा काम करना है। मैं अकेले थक जाती हूँ करते करते। गीता उठ जाओ। गीता, क्या हुआ मम्मी, आप इतनी सुबह सुबह क्यों चिल्ला रही हैं? मुझे सोने नहीं देती हो मम्मी। अरे गीता, जब से तुम शहर गई हो तब से आलसी हो गई हो, एक भी काम नहीं करती हो। मैं परेशान रहती हूँ गीता, थोड़ा मेरी मदद कर दो काम।
थोड़ा काम सीख लो गीता, शादी के बाद थोड़ा बहुत काम तो करना ही पड़ेगा ना।
ठीक है मम्मी, मैं उठ रही हूँ, आज सारा काम मैं कर दूँगी, आप आराम कर लीजिए मम्मी। गीता, आज तुम सारे घर में झाड़ू लगा देना, बहुत गंदा हो गया है। मैं जा रही हूँ थोड़ा दूसरा काम करने। मैं जा रही हूँ किचन में खाने की व्यवस्था करती हूँ।
राधा अभी तक सो रही हो, छत पर गेहूं सुखाना है, बहुत तेज धूप निकल गई है, जल्दी उठ जाओ राधा। तब तक मैं जा रही हूँ किचन में खाने की व्यवस्था करती हूँ।
झाड़ू कहाँ है? नहीं मिल रहा है झाड़ू, पता नहीं मम्मी कहाँ झाड़ू रख दी है। अच्छा मैं मम्मी से ही पूछ लेती हूँ। मम्मी अब झाड़ू कहाँ रखे है? नहीं मिल रहा है मुझे, बताइए ना मम्मी। अरे गीता, तुम्हें नहीं दिखाई दे रहा है, झाड़ू आंगन में रखे हैं, ले लो। ठीक है मम्मी, मैं झाड़ू ले लेती हूँ। यही मम्मी बोली थी रखिए झाड़ू, ये रही। अरे ये रही झाड़ू, मैं जल्दी से इसे ले लेती हूँ और घर को अच्छी तरह से साफ कर दूँगी। अब जल्दी से सारे घर को साफ कर देते हैं।
मैं धीरे धीरे करके सारे कचरे को एक साइड में कर देती हूँ। ये कचरा तो मुझसे साफ ही नहीं हो रहा है। अच्छा मैं किसी तरह इसे साफ कर देती हूँ।
मम्मी जल्दी से गाय के लिए घास काट लो, मैं तो उसी वक्त से खड़ी हूँ। यहाँ तो दिन में भी मच्छर काट रहे हैं, मैं इन मच्छरों से तंग आ गई हूँ।
अरे मुन्नी वहाँ से हट जाओ, मच्छर नहीं काटेंगे। अरे मुन्नी, मुझे भी बहुत सारे मच्छर काट रहे हैं, लेकिन गाय के लिए घास तो काटना ही पड़ेगा, वरना गाय क्या खाएगी।
मैंने घर को अच्छी तरह से साफ कर दिया, अब झाड़ू को यहीं रख देते हैं।
चलो मेरा काम तो हो गया, अब मैं राधा मौसी को जाकर देखती हूँ कि क्या कर रही है। अरे राधा मौसी तो अभी तक सो रही है, लगता है मिष्टी बहुत तंग कर रही है मौसी को। पता नहीं मौसा जी सुबह सुबह कहाँ चले गए हैं, छत पर गेहूं डालना है, बहुत धूप निकल गई है। अच्छा ठीक है, मैं ही डाल दूंगी आज गेहूं, मौसी को आराम करने देती हूँ। मम्मी गेहूं कहाँ रखी है मम्मी? मैं छत पर डाल देती हूँ, बहुत तेज़ धूप निकल गई है। अरे मम्मी तो सुन ही नहीं रही है। अच्छा मैं ही ढूंढ लेती हूँ, कहीं घर में रखी होगी। मैं घर में जा रही हूँ, वहीं से गेहूँ लेकर आ जाऊँगी। ये रही गेहूँ, अब मैं इसे छत पर ले जाती हूँ। मुझे बहुत ही आराम से जाना होगा, नहीं तो मैं सीढ़ियों पर से नीचे गिर जाऊँगी। अरे कहीं गिर न जाऊँ मैं गेहूँ लेकर। अच्छा धीरे धीरे चली जाती हूँ। अब मैं छत पर आ गई हूँ, अब गेहूँ को यहीं पर रख देते हैं। चलो मैंने गेहूं को तो अच्छी तरह से नीचे रख दिया, अब इसे अच्छी तरह से फैला देते हैं ताकि यह जल्दी सूख जाए। अब तो सारा काम हो गया है, अब मैं जा रही हूँ नहाने। काम करते करते मेरे कपड़े गंदे हो गए हैं। ओह बहुत तेज़ धूप है, काफ़ी ज़्यादा पसीने आ रहे हैं, मुझे जल्दी नीचे जाना चाहिए। मैं नीचे जाके बाथरूम में नहा लेती हूँ, फिर उसके बाद सारे कपड़े को धो लूँगी। मैं यहाँ से टब ले जाती हूँ तालाब के पास, वहीं से पानी रख लेंगे इसमें। मेरे घर के बाहर बहुत अच्छा तालाब है, उसमें हमेशा ठंडा पानी रहता है।
आ गई तालाब के पास। अब मैं इसमें से पानी रख लेती हूँ टब में। ये रही बाल्टी। अब मैं धीरे धीरे पानी निकाल लेती हूँ तालाब से। पानी तो बहुत ज़्यादा ठंडा है, बहुत अच्छा लगेगा नहाने में। चलो पूरा टब तो भर गया, अब इसे बाथरूम में ले जाते हैं।
अब मैं इसे नहाने के लिए बाथरूम में ले जाती हूँ।
मैं कपड़े लेकर आती हूँ।
मैंने कपड़े यहीं रखे हैं, जाकर ले आती हूँ।
मैं ये वाला कपड़ा ले लेती हूँ। अब मैं बाथरूम में जा रही हूँ।
आज मम्मी की मदद करके बहुत अच्छा लगा। मैं बहुत आलसी हो गई थी, लेकिन अब धीरे धीरे ठीक हो जाऊंगी। ऐसे ही थोड़ा बहुत काम कर दूंगी।
मैं यहीं पर पौधा लगा देती हूँ, ये जगह काफ़ी अच्छा रहेगा। चलो मैंने मिट्टी तो खोद दिया, अब मैं यहीं पे पौधा लगा देती हूँ। ये रही पौधा, मैं इसे ले लेती हूँ और यहीं पे लगा देती हूँ। अब मिट्टी को अच्छे से दबा देती हूँ ताकि पौधा अच्छी तरीके से लग जाए। चलो पौधा तो मैंने लगा दिया है, अब मैं इसमें पानी डाल देती हूँ। अब मैं मम्मी के पास जा रही हूँ, मम्मी मेरा इंतज़ार कर रही होगी। मैंने पौधा को अच्छी तरीके से लगा दिया है।
मैं घर जा रही हूँ सब्जियाँ लेकर, मोना इंतज़ार कर रही होगी।
अरे सुहानी आंटी, आप यहाँ?
मोना खाना बना रही है, घर पर सब्जी नहीं था तो मैं खेत से लेने आई थी। अब जा रही हूँ घर, सब्जियाँ बहुत सारी तोड़ ली है मैंने।
ठीक है सुहानी आंटी, आप भी मेरे साथ घर चलिए, मैं भी घर जा रही हूँ।
मम्मी कहाँ है मुन्नी, तुम अकेले आ गई हो क्या?
हाँ मैं तो अकेली हूँ, मम्मी तो घास काट रही है गाय के लिए।
तुम चली जाओ घर, इस जंगल में बहुत सारे जानवर आते रहते हैं।
ठीक है सुहानी आंटी, आप भी मेरे साथ घर चलिए।
हाँ चलो मुन्नी साथ चलते हैं, मेरा काम भी तो हो गया है। यहाँ का रास्ता तो काफ़ी ख़राब हो गया है, ध्यान से चलना मुन्नी, नहीं तो गिर जाओगी।
चलो मैंने अच्छी तरह से नहा लिया, अब मम्मी से कपड़ा मांगती हूँ। मम्मी मम्मी कपड़ा दीजिए पहनने के लिए, मैं नहा ली। अभी कपड़ा लेकर आ रही हूँ, बिना कपड़ा लिए ही चली जाती हूँ नहाने। ये लो गीता, ये पहन लो, मैं अपनी साड़ी दे रही हूँ। गीता तुम पहन लो, मैं बर्तन धोने जा रही हूँ, बहुत सारा बर्तन रखा है। मैं सभी बर्तन को धो देती हूँ।
सारे बर्तन को अच्छे से धो लिया मैंने, अब इसे घर में जाकर रख देती हूँ। राधा जल्दी आओ, सारे बर्तन को किचन में रख दो, मैं भी नहाने जा रही हूँ। हाँ दीदी मैं आ रही हूँ, आप नहा लीजिए जाकर।
मैं खेत में सब्जी लगाऊँगा, अच्छी तरह से इसे साफ कर रहा हूँ। अब हो गया, अब घर जा रहा हूँ कुछ सब्जियाँ के बीज लाने, इसी में बो दूँगा।
आगे ऐसे ही barbie की कहानी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। अगला पार्ट काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है, इसलिए देखना ना भूलें। धन्यवाद।